नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल में। हम आपको बताएंगे कि देवउठनी एकादशी व्रत का जो समय है इतना ज़्यादा महत्वपूर्ण क्यों है, क्यों इतना ज़्यादा इसको अहमियत दी जाती है, क्या है देवउठनी एकादशी में ऐसा जिसको लेकर के जो लोग हैं वो इसके प्रति इतना ज़्यादा श्रद्धा भाव क्यों रखते हैं। पूरी जानकारी देंगे अपनी इस वीडियो में। आप सभी से अनुरोध है हमारे साथ जुड़े रहिएगा और इस वीडियो को पूरा और आखिरी तक देखिएगा। हम अपनी इस वीडियो में आपको बताएंगे क्यों महत्वपूर्ण मानी जाती है देवउठनी एकादशी, जाने इसके कारण इसी वीडियो में। तो दोस्तों आप सभी से अनुरोध है कि इस वीडियो को भैया पूरी आखिरी तक देखिएगा, क्योंकि अपने चैनल के माध्यम से मैं आपको पौराणिक जानकारी देता हूं, वो भी विष्णु पुराण के अनुसार। साथ ही साथ दोस्तों जो ज्योतिष शास्त्रों में कहा गया है उसके अनुसार भी जानकारी देता हूं। दोस्तों यह जानकारी आपके बहुत काम आएगी। यदि आप इस वीडियो को पूरा और आखिरी तक देखते हैं आपको बहुत कुछ आपको बहुत कुछ पता चलेगा देवउठनी एकादशी व्रत के बारे में, और यह इतनी ज़्यादा महत्वपूर्ण क्यों है, इसको लेकर के जो लोग साधनाएं करते हैं, जो लोग कई दिव्य रहस्यमयी शक्तियों को प्राप्त करते हैं, ऐसा क्यों है, क्या है इसके पीछे का रहस्य, सब बताएंगे। तो आप सभी से अनुरोध है इस वीडियो को पूरा और आखिरी तक देखिएगा, अन्यथा कुछ समझ में नहीं आने वाला। आपको वो जानकारी दूंगा, वो रहस्य बताऊंगा कि किसी ने नहीं बताया होगा। जी हाँ दोस्तों, मेरे चैनल पर वो जानकारी मिलती है जो आपको बहुत कम सुनने को मिलेगी। जी हाँ दोस्तों, और यदि आपको कहीं से मिल भी जाएगी, लेकिन दोस्तों जिस तरह मैं आपको बताता हूं विस्तार से, वैसा कोई नहीं बताएगा। जी हाँ दोस्तों, तो चलिए हम आपको बताते हैं देवउठनी एकादशी के बारे में। लेकिन इससे पहले यदि आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी भी दबा लीजिए, क्योंकि मैं अपने चैनल के माध्यम से धन प्राप्ति के कई प्रकार के उपाय लेकर के आता रहता हूं। साथ ही रहस्यमयी अन्य जानकारियां, सोना बनाने के प्रयोग, ऐसी जानकारी लाता हूं। और हमारी वीडियो को भी लाइक करना मत भूलिएगा। आपके एक लाइक से हमारा हौसला बढ़ेगा और हम आपके लिए ऐसी ही रहस्यमयी पौराणिक जानकारी लाते रहेंगे। दोस्तों चलिए हम शुरू करते हैं कि आखिरकार देवउठनी व्रत को इतना ज्यादा महत्वपूर्ण क्यों माना जाता है। माना जाता है कि देवउठनी एकादशी पर व्रत व पूजन करने से एक हजार अश्वमेघ यज्ञ और सौ राजसूय यज्ञ करने के बराबर फल मिलता है। जी हाँ दोस्तों, दोबारा से सुनिए, माना जाता है कि देवउठनी एकादशी पर व्रत व पूजन करने से एक हजार अश्वमेघ यज्ञ और सौ राजसूय यज्ञ करने के बराबर फल मिलता है। कहा जाता है कि इस दिन व्रत, पूजन, दान, पुण्य और नदी में स्नान करने से जन्म जन्मांतर के पाप मिट जाते हैं।
और जन्म मरण के चक्र से मुक्ति मिल जाती है। माना जाता है कि इस दिन भगवान विष्णु का पूजन और व्रत करने से अकाल मृत्यु से रक्षा होती है, साथ ही सभी रोगों का नाश होता है और भगवान विष्णु का चरणामृत पीने से मोक्ष की प्राप्ति होती है। जी हाँ दोस्तों, चरणामृत तो आपको पता होगा, दही और उसमें तुलसी की पत्तियां और उसमें मिश्री और मक्खन मिला करके ही जो है दोस्तों उसको चमड़ा वो चरणामृत बनाया जाता है। चरणामृत बहुत ही दिव्य एवं एक चमत्कारी रसायन होता है, जिसको जो है हर मंदिर में भगवान के लिए अर्पित किया जाता है। मित्रों, वैसे तो साल भर में पड़ने वाली सभी एकादशी हिंदू धर्म में काफी महत्व रखती हैं, लेकिन इन सब में महत्वपूर्ण मानी जाती है देवउठनी एकादशी, जिसे देव प्रबोधिनी एकादशी और देवोत्थान एकादशी भी कहा जाता है। विष्णु पुराण के अनुसार भगवान विष्णु ने शंखासुर नाम के राक्षस का वध किया था। इसके बाद आषाढ़ शुक्ल पक्ष की एकादशी, जिसे हरिशयनी एकादशी भी कहा जाता है, के दिन भगवान क्षीर सागर में शेषनाग की शैया पर शयन करने लगे। चार महीने की योग निद्रा के बाद देवउठनी एकादशी के दिन भगवान विष्णु जागते हैं। दोस्तों, विष्णु भगवान ने शंखासुर नाम के राक्षस का वध किया और जो कि यह जो युद्ध था काफी समय तक चला और युद्ध करने के बाद भगवान भगवान ने शंखासुर राक्षस का वध कर दिया, इसका नाश कर दिया। इसके बाद भगवान विष्णु बहुत थक गए और दोस्तों वो क्षीर सागर में शेषनाग की सया पर जो है विश्राम करने चले गए। जी हाँ दोस्तों, और उसका वध इसलिए करा क्योंकि वो अत्याचारी था, दुराचारी था, असहाय, बेसहारा, वंचित, पीड़ित लोगों को परेशान करता था, दुखी करता था, ऋषि मुनियों को जो है वो बहुत परेशान करता था और मानवों को बहुत ज़्यादा परेशान करता था, मानवों को पा जाता था, उनका वध कर देता था। इतना दुराचारी राक्षस था, इसलिए इसका वध करना जरूरी था, इसलिए इसका वध करा। और इसका वध जो है काफ़ी समय तक जो है होता रहा। कहने का अर्थ है कि इसका जो वध जल्दी नहीं हुआ, बहुत समय लगा वध करने में। और जब भगवान ने इसका वध कर दिया विष्णु जी ने, तब वो थक गए थे काफ़ी और वो जा करके क्षीर सागर में विश्राम करने शेषनाग की सया पर चले गए। और फिर चार महीने की योग निद्रा के बाद, यानी चार महीना भगवान विष्णु योग निद्रा में रहे और उसके बाद चार महीने बाद देवउठनी एकादशी के दिन भगवान विष्णु जागते हैं। इसलिए इसको देवउठनी एकादशी व्रत कहा जाता है, क्योंकि इस दिन भगवान विष्णु देव जो है जागे थे, यानी कि योग निद्रा से उठे थे, इसलिए इनको देवउठनी एकादशी के, के नाम से भी जाना जाता है। इसी दिन माता तुलसी और भगवान शालिग्राम के विवाह का आयोजन होता है और शुभ कार्यों की शुरुआत भी होती है। पंचांग के अनुसार, जी हाँ दोस्तों, पंचांग के इस के अनुसार इस वर्ष जो पाँच नवंबर पाँच नवंबर को, पाँच नवंबर के दिन देवउठनी एकादशी है। आई जी हाँ दोस्तों, और देवउठनी एकादशी को जीवन में बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण माना जाता है। इसलिए दोस्तों, देवउठनी का व्रत वास्तव में मनुष्य के लिए बहुत अद्भुत है। देवउठनी एकादशी तिथि का उपवास बुद्धिमान, शांति प्रदाता व संत संततिदायक माना जाता है। इस दिन पवित्र नदियों में स्नान व भगवान विष्णु के पूजन का विशेष महत्व है। माना जाता है कि देवउठनी एकादशी पर व्रत व पूजन करने से इसका फल एक हजार अश्वमेघ यज्ञ और सौ राजसूय यज्ञ करने के बराबर मिलता है। जी हाँ दोस्तों दोस्तों भगवान विष्णु की आप जो है तरह तरह से पूजा कर सकते हैं और उनको अपने हिसाब से आप खुश कर सकते हैं, लेकिन आपके पास कुछ ना हो, एक रुपए भी ना हो, आप उन्हें केवल और केवल जल और पीले पुष्प अर्पित कर दीजिए और उनको प्रणाम कर दीजिए। यदि आप इसके इसके बाद भी आपके पास कुछ नहीं है तो भगवान विष्णु के पास जाइए। जी हाँ दोस्तों, करुणा के साथ, प्रेम श्रद्धा के साथ जाइए, उनके समक्ष हाथ जोड़िए और उनको अपना प्रेम दिखाइए, उनके प्रति अपना प्रेम, श्रद्धा, भाव, भक्ति, दोस्तों ये सब सब कुछ जो है उनके चरणों में अर्पित करिए। भगवान भगवान विष्णु बिना कुछ लिए, बिना किसी भोग के आपसे प्रसन्न हो जाएंगे। इतनी इतनी शक्ति होती है सच्ची भक्ति में। जी हाँ दोस्तों, समझे आप? कहने का अर्थ है दोस्तों, जिसकी जैसी श्रद्धा होती है, कोई भगवान को फल चढ़ाता है, कोई अन्य प्रकार का भोग चढ़ाता है, तो कोई भगवान को कुछ नहीं चढ़ाता है। लेकिन दोस्तों यहाँ सबसे बड़ी चीज पता है क्या है? वो है आपका भक्ति, आपका श्रद्धा, आपका विश्वास और आपका उनके प्रति लगाव, उनके प्रति समर्पण और सच्ची श्रद्धा ही आपका जो है, जो जीवन है उसको सही मार्ग पर ले जाता है और आपके जीवन से हर कष्टों को दूर करता है। माना जाता है कि देवउठनी एकादशी पर व्रत व पूजन करने से इसका फल एक हजार अश्वमेघ और सौ राजसूय यज्ञ के बराबर मिलता है। कहा जाता है कि इस दिन व्रत पूजन पूजन दान पुण्य और नदी में स्नान करने से जन्म जन्मांतर के पाप मिट जाते हैं और जन्म जन्म मरण के चक्र से मुक्ति मिल जाती है। माना जाता है कि इस दिन भगवान विष्णु का पूजन व्रत करने से अकाल मृत्यु से रक्षा होती है। जी हाँ दोस्तों, बहुत तर, आसान तरीके से भगवान विष्णु की पूजा कीजिए और कुछ दिक्कत नहीं होगी। और यज्ञ जरूर करिए, हर घर में यज्ञ करिए आज के दिन। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि भगवान कृष्ण ने स्वयं कहा कि मैं यज्ञों में सर्वश्रेष्ठ हूँ, ठीक है, इसलिए यज्ञ करिए। साथ ही सभी रोगों का नाश होता है और भगवान विष्णु का चरण चरणामृत पीने से मोक्ष की प्राप्ति होती है। जी हाँ दोस्तों, मानता है कि पूजन के अंत में ओम भूत वर्तमान समस्त पाप निवृताय निवृताय फट की, जी हाँ दोस्तों, इसको जो है 21 माला करके अग्नि में शुद्ध घी की 108 आहुतियां देने से जीवन के सारे रोगों, कष्टों और चिंताओं से मुक्ति मिल जाती है। माना जाता है कि इस दिन व्रत और पूजन में द्राक्ष, ईख, अनाल, अनार, केला, सिंघाड़ा आदि मौसमी फल भगवान विष्णु को अर्पित करने से जीवन में कल्याण ही कल्याण होता है।
जी हाँ दोस्तों, बहुत अद्भुत जानकारी है। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ यह दिव्य एवं चमत्कारी देवउठनी एकादशी पर जो मैंने जानकारी दी है आपको पसंद आई होगी। आपने हमारी वीडियो देखी मित्रों, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।